दोस्तो स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल All Information बार में जिसके बारे में आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ साथी साथ यहाँ पर दो ऐसे प्लैन से जिसके बारे में आप जान की बहुत ज़्यादा खुस होंगे क्योंकि यह प्लैन इतने ज़्यादा सथे हैं कि इसके बारे में आप जो अगर जान जाते हैं तो साथ आप BSNL की तरफ पोर्ट भी कर जाएं एक 19 रुपय का प्लैन है और एक 49 रुपीस का प्लैन है उसके साथ बहुत सारे से प्लैन लांच किये गए है BSNL की दारा जो की बहुत ज़्यादा सस्थ है और टेलीकॉम कंपनीस के माध्यम से सो दोस्तो चलिए वीडियो को शूर करते हैं शूर करने से पहले अगर आपको यह वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करिएगा चैनल पर पहली बार अगर विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकिशन बेल को औल पे करके नेबल ज़रू कर लीजएगा क्योंकि ऐसे क्वालिटी कंडिट वीडियो आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर डेली बेसेस पर देखने को मिल जाते हैं चैनल शूर करते हैं आज का ये वीडियो सो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ प्लान है अब इस प्लान में आपको कोई एक्स्टा बेनिफिट तो नहीं देखने को मिलता बट यहाँ पर 19 रूपीज में आपको 30 दिनों की वेलेडिटी देखने को मिलती है जिससे आपके पास कॉल आएगा यानि अगर कोई ऐसा कस्टमर है जो कि सिर्फ पर सिप कॉल को रिसेव करने के लिए एक सिम यूज़ कर रहा है सो इसके लिए BSNL के लिए 90 रूपीज का जो प्लान है वो बहुत ज़्यादा बेनिफिट फुल होने वाला है क्योंकि सिर्फ पर सिम 19 रूपीज में आप अपने यापर सिम को जो है वो कंटीनिव कर सकते हो सो आपको ये प्लान कैसा लगा जरूर बताइएगा आई तिंक ये BSNL का ये एक मास्टर स्टोक प्लान है जो कि other companies इसी प्लान के लिए यानि अपने सिम को चालू रखने के लिए 79 रूपीज का चार्जेस करती है बट वो कुछ ने कुछ एक्स्टा बेनिफिट प्रोवाइड करती है अगर SMA कोई ऐसा customer है जो सिर्फ अपने सिम को activate रखने के लिए यहाँ पर रिचार्ज करवाता है या फिर यूज कर रहा है सो BSNL की तरब से यह 19 रूपीज का master stock plan यहाँ पर सावित हो सकता है अब बात कर लेते हैं यहाँ पर 49 रूपीज वाले plan के बारे में यहाँ पर BSNL की तरब से एक और plan लाउंच किया गया जिसका price है 49 रूपीज और इसकी भी validity जो है वो 30 दिनों की है जहाँ पर आपको यहाँ पर 100 minute की जो calling है वो limit देखने को मिल जाती है साथी साथ 200 MB data और यहाँ पर आपकी जो calling की limit है वो 100 minute की है यानि आप 49 रूपीज की plan में यहाँ पर 100 minute तक की calling कर सकते हो एक घंटे से भी ज़्यादा की calling कर सकते हो यहाँ पर आपको लगबग 30 दिनों की validity देखने को मिल जाती है साथी साथ BSNL की तरब से और भी वही सारे plan launch किये गए हैं जो मैं आपको बता दू यहाँ पर 398 का जो plan है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है 30 दिनों की validity जहाँ पर आप unlimited 4G internet यूज कर सकते हो BSNL की तरब से I think यहाँ पर 400 रूपे में आपको सिर्फ और 400 रूपे में 398 रूपीज में आपको unlimited internet BSNL की तरब से देखने को मिल जाता है वो भी पूरे 30 दिनों के लिए 4G internet सो कैसा लगा यह वाला plan भी आप comment करके बताईएगा और भी कई सारे plans जो कि BSNL की तरब से launch किये गए है सो यहाँ पर BSNL की तरब से यहाँ पर launch किया गया है एक और plan जो कि 398 रूपीज का है यहाँ पर आपको 2GB और 3GB data आप कोई भी इसमें से चूज कर सकते हो daily देखने को मिलेगा वो भी 30 दिनों के लिए साथी साथ आपको unlimited calling और 200 SMS per day देखने को मिल जाता है यहाँ पर एक और plan लाँच किया गया BSNL की तरब से 187 रूपीज का plan जो कि 2GB daily data with unlimited calling 100 SMS per day और 20 जो validity होगी वो 28 दिनों की होगी और the telecom companies इसी जगा पर 249 रूपीज आपसे चार्ज करते हैं 28 दिनों की validity के साथ साथी साथ आपको सिर्फ और सिर्फ 1.5GB data ही provide कराते है तो BSNL ने आपको 2GB data provide करा रहा है अब यहाँ पर एक और plan लाँच हुआ है जो कि होगी अब BSNL की तरब से एक और plan launch किया गया है जो कि 247 का है जहाँ पर आपको 3GB data per day देखने को मिलेगा truly unlimited calling देखने को मिलेगी साथी साथ यहाँ पर 800 minute आपको calling के लिए यहाँ पर provide किया जा रहा है जहाँ पर आपको 100 SMS daily के लिए देखने को मिलेगा इसकी validity जो होने वाली है वो 40 दिनों की होने वाली है अब यहाँ पर BSNL की तरब से एक work from home भी plan launch किया गया है जो कि उन लोग के लिए जो घर पे रहके काम कर रहे हैं और उन्हें daily data limit नहीं चाहिए सो यहाँ पर उनके लिए 151 और 251 का plan launch ही आगया है जो कि 28 दिनों की validity होगी 151 में आपको लगबग यापर 40 GB data देखने को मिल जाता है बिना किसी daily data limit के साथी साथ 251 में आपको देखने को मिल जाता है 70 GB data जो कि 28 दिनों की validity होगी बिना किसी daily data limit के सो दोस्तों आप comment करके जरूर बताइएगा ये सबी plans आपको कैसे लगे और खासकर उस 19 डूपीज वाले plan के लिए कमिट करिएगा कि क्या आप भी अपने secondary sim को start करने के लिए आपर continue रखने के लिए कुछ ऐसे plan की खोज कर रहे थे या फिन नहीं सो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो कर दोस्तों आपको कर दोस्तों आपको कर दोस्तों